हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। तो आप सभी ने कल देखा कि हमारी केंद्र सरकार ने पूरे देश के लिए बजट को सामने रख दिया है और बजट से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं कि कितना खर्च किया जाना है, किस मद में खर्च किया जाना है, क्या आयकर को लेकर के बदलाव हैं और अलग-अलग कई सारे मुद्दों को लेकर के बदलावों की चर्चा कर दी गई है या फिर कुछ चीज़ों को सामान्य भी रखा गया है। हम अगले साल किस तरह से चीज़ों को खर्च करने वाले हैं, एक तरीके से कहें आय को खर्च करने वाले हैं, क्या व्यय होने वाला है, इन सभी बातों पर हमने चर्चा देखी। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में एक चीज़ और हुई थी, अगर आप लोगों ने ध्यान दिया हो, जब बजट पेश किया गया था तो बजट को पेश करने से पहले राष्ट्रपति द्वारा, भारत के राष्ट्रपति द्वारा एक दोनों ही सदनों को संबोधित किया गया था। एक तरीके से हम कहें कि राष्ट्रपति का एक विशेष अभिभाषण प्रस्ताव रखा गया था। इस अभिभाषण के प्रस्ताव को लेकर के भी एक पूरी प्रक्रिया है, इसका एक प्रोसीजर है, इसकी एक परंपरा है, इसको लेकर के भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो बजट आपने देख लिया है, आज के Session में हम चर्चा करते हैं कि इस अभिभाषण की क्या प्रक्रिया है, कब से इसे शुरू किया गया था, क्या इतिहास रहा है और कैसे हमें इस पूरे विषय को भी देखना चाहिए। आज का Session संबंधित है बजट पेश करने से पहले क्यों जरूरी है राष्ट्रपति का अभिभाषण। तो वर्तमान राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ने इस बार यह प्रक्रिया निभाई है। न्यूज आई है, President Murmu delivers her first address to Parliament, history significance of President's address. इसका क्या इतिहास है, इसका क्या महत्व है और पहले किस किस तरह से यह प्रक्रिया की गई है, तो चर्चा में क्यों है ये बात आप जान चुके हैं। इस परंपरा का इतिहास क्या है ये हम देखेंगे। सरकार की इस परंपरा को निभाने में कितनी भूमिका रहती है ये भी जानेंगे। अगर राष्ट्रपति को जो पाठ दिया गया है, यानी जो वो अभिभाषण पढ़ रहे हैं या पढ़ रही है, तो अगर वो उस अभिभाषण से असहमत हों तब क्या होगा, क्योंकि बेसिकली जो बात वो कहते हैं वो सरकार का एक तरह से पक्ष ही होता है, अभी हम आगे चर्चा करेंगे भी। लेकिन अगर वह असहमत है तो क्या होगा, इसकी क्या प्रक्रिया होती है, इसकी क्या परंपरा रही है, और एक निष्कर्ष के तौर पर इसको खत्म करेंगे। एक सवाल प्रीलिम्स के लिए महत्वपूर्ण है और एक सवाल मेंस के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो यह विषय जीएस पेपर टू से जुड़ जाता है। संसदीय प्रक्रिया, वार्षिक वित्तीय विवरण और संसद की परंपराओं को जोड़ते हुए हमें इसे देखना चाहिए। चर्चा क्यों की गई है? क्योंकि हर बार की तरह इस बार भी केंद्रीय बजट के पहले राष्ट्रपति जी ने अपना अभिभाषण दिया। इस बार का अभिभाषण द्रौपदी मुर्मू जी ने दिया, जो कि जुलाई में, जुलाई 2022 में उन्होंने पदभार संभाला था और ये एक तरह से कहें कि उनके राष्ट्रपति बनने के बाद एक पहला अभिभाषण होगा संयुक्त रूप से, जहाँ पर उन्होंने संसद की संयुक्त बैठक को संबोधित किया है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार है केंद्र में, तो एक तरह से कहें कि उनको ही अपनी सरकार को उन्हें संबोधित करना था, सरकार द्वारा किए गए कार्यों का लेखा जोखा बताना था, कि पूरी प्रक्रिया बतानी थी। तो उन्होंने कहा है कि उन सरकार जो है ईमानदारी का सम्मान करती है, स्थिर है, निडर है और निर्णायक निर्णय लेती है, बड़े सपनों को पूरा करने के लिए काम किया है और वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें थी। हालाँकि इस पूरी प्रक्रिया में सरकार का पक्ष रखना एक बड़ी बात है और राष्ट्रपति द्वारा, चूंकि राष्ट्रपति को हम संवैधानिक प्रमुख के रूप में जानते हैं, तो वहां पर सरकार के कार्यों को भी राष्ट्रपति के द्वारा कहा जाना एक बड़ा दृष्टिकोण को दर्शाता है, इसलिए भी इसकी चर्चा महत्वपूर्ण है। इसकी परंपरा क्या रही है, इसके इतिहास से बात को शुरू करें तो जैसा अभी हम देख रहे हैं कि भारत के अंतर्गत संसदीय परंपरा में इसको शामिल किया गया है, तो ऐसा और किन किन देशों में दिखता है। तो अगर हम United Kingdom को देखें, जहां से लगभग हमने अपनी पूरी व्यवस्था को अपनाया है, संसदीय परंपरा को अपनाया है, तो वहां पर सम्राट, क्योंकि वहां पर किंग होते हैं और अभी चूंकि वहां पर नए सम्राट बने हैं, तो वो संसद को संबोधित करते हैं और 16वीं शताब्दी के आसपास इसकी शुरुआत हमें देखने को मिलती है। वहां पर यह परंपरा बहुत पुरानी है। अगर हम यूएसए की बात करें तो वहां पर राष्ट्रपति George Washington ने 1790 में पहली बार वहां की कांग्रेस को संबोधित किया था। और भारत में अगर इस परंपरा का इतिहास देखें तो 1919 में जब भारत सरकार अधिनियम आया था, उसकी घोषणा के बाद इसको शुरू किया गया था। हालांकि उस समय राष्ट्रपति नहीं होते थे, तो हम कह सकते हैं ये प्रथा तब से शुरू हुई। उस समय Governor जनरल या वायसराय कुछ समय बाद ये पद हमें देखने को मिले। तो Governor जनरल को यह अधिकार था कि विधानसभा और राज्य परिषद को वो संबोधित करेंगे और उन्होंने ऐसा कई बार किया। हालांकि कानून में इसका जिक्र नहीं मिलता कि हम कहें कि वहां लिखा था संयुक्त अभिभाषण, तो कोई प्रावधान नहीं था, लेकिन कई अवसरों पर विधानसभा और परिषद को एक साथ संबोधित जरूर किया गया था, तो ये हमें दिखता है। फिर 1947 के बाद 1950 के बीच में चूंकि कोई संसद नहीं थी, संविधान सभा काम कर रही थी, तो कोई संबोधन नहीं हुआ। संविधान लागू होने के बाद उस समय के राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, उन्होंने फिर इस परंपरा को आगे निभाया और 31 जनवरी 1950 को पहली बार Lok Sabha और Rajya Sabha के सदस्यों को उन्होंने एक साथ संबोधित किया। तो ये जो प्रक्रिया है केवल राष्ट्रपति ही नहीं निभाते, राज्यपाल भी इस तरह की एक परंपरा को निभाते हैं, जो कि विधायिका की बैठक को संबोधित करते हैं और ये शक्ति राष्ट्रपति और राज्यपाल को सौंपी गई है। संविधान में कौन सा अनुच्छेद है जो इसके बारे में बात करता है? तो राष्ट्रपति से संबंधित है अनुच्छेद सत्तासी, जो दो विशेष अवसरों पर इस तरह की प्रथा को शुरू करता है, और राज्यपाल के लिए अनुच्छेद 176 में इसका जिक्र मिलता है। एक एक करके देख लेते हैं। तो अनुच्छेद सत्तासी क्या कहता है कि राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण होगा दो मौकों पर।
पहला, राष्ट्रपति Lok Sabha के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में संसद के दोनों सदनों में अभिभाषण करेंगे और संसद को उनके आह्वान का कारण बताएँगे। इसका दो मतलब होता है कि Lok Sabha के जब आम चुनाव होते हैं तो जब नई Lok Sabha का गठन होता है वहाँ पर राष्ट्रपति दोनों सदनों को संबोधित करते हैं, ठीक, साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में, ठीक है। दूसरा कब है कि प्रत्येक वर्ष प्रथम सत्र के आरंभ में, तो संसद का जो भी सत्र है वो कहाँ से शुरू होता है? संसद के तीन सत्र हैं, आपको पता है, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। समय आपको एक बार डिस्कस कर ही ले, ये फरवरी से मई, जून में छुट्टी है, ठीक, यहाँ पर जुलाई और अगस्त, फिर सामान्यतः दो महीने की छुट्टी, और फिर अगस्त के बाद सितंबर अक्टूबर की छुट्टी होने के बाद नवंबर और दिसंबर, इन माह में ये सत्रों का आयोजन होता है। तो बजट सत्र की हमने प्रक्रिया को देखा है और यहाँ पर विशेष अभिभाषण की बात कही गई है। ऐसा ही कुछ राज्यपाल के संदर्भ में भी आपको देखने को मिलेगा। विधानसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में अगर राज्य में विधानसभा है तो ठीक है, और विधान परिषद भी है तो उस संबंध में दोनों ही सदनों को एक साथ वो संबोधित करते हैं। ये दो बातें संविधान में लिख दी गई हैं। तो परंपरा का क्या इतिहास है, इस पर ही हम चर्चा कर रहे हैं। तो संविधान लागू होने के समय राष्ट्रपति द्वारा संसद के हर एक सत्र को संबोधित किया जाता था, तो परंपरा थोड़ी सी बोझिल लगने लगी। फिर 1950 में हमने देखा कि राष्ट्रपति ने हर सत्र को उसके सत्र से पहले अभिभाषण दिया था, लेकिन जब उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन किया जाता है तो फिर इसको थोड़ा सा बदला जाता है और राष्ट्रपति के अभिभाषण को एक वार्षिक वार्षिक मामले के रूप में निर्धारित कर देते हैं। इसमें सरकार की क्या भूमिका है, क्योंकि ये परंपरा बहुत लंबे समय से चलती चली आ रही है, तो क्या राष्ट्रपति खुद से जाकर के बोल देते हैं जो उनको ठीक लगता है, या इसमें सरकार की भी कोई भूमिका होती है? तो अभिभाषण जो लिखा गया है उसका कोई निर्धारित प्रारूप नहीं होता कि जाकर के इस इस तरह से बोलना है या कोई शपथ की तरह बोलना है। ये बेसिकली क्या है, संविधान कहता है कि राष्ट्रपति संसद को समन के कारण के बारे में सूचित करेंगे, तो एक पूरी प्रक्रिया इस तरह से डिजाइन की गई है परंपरा के हिसाब से। तो एक सामान्य संरचना का जो राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है वो इसको फॉलो करता है। एक सामान्य स्ट्रक्चर है, बेसिकली सरकार के द्वारा किए गए कार्यों के बारे में बताते हैं कि पिछले साल पिछले साल सरकार ने क्या-क्या उपलब्धियाँ हासिल की हैं और आने वाले वर्ष के लिए क्या एजेंडा इस साल होने वाला है। इन दो बातों को यहाँ पर रखा जाता है।
इसके अलावा जो अभिभाषण है वो अनिवार्य रूप से सरकार का ही हम कहें दृष्टिकोण होता है, सरकार जिस तरह से कार्य करना चाहती है या जो भी सरकार ने अपने कार्यों को जिस तरह से देखा होता है। और ये भी कह सकते हैं कि ये सरकार के द्वारा ही लिख करके एक तरीके से राष्ट्रपति को सौंप दिया जाता है कि वो इसको पढ़ेंगे। तो प्रधानमंत्री कार्यालय लगभग दिसंबर के महीने से ही हर साल के अंत में इस प्रक्रिया को शुरू कर देता है और अलग अलग मंत्रालयों से भाषण के लिए फिर इनपुट मंगाए जाते हैं, इनपुट सौंपने के लिए वो कहते हैं। इस प्रक्रिया में संसदीय कार्य मंत्रालय एक संदेश भेजते हैं सभी को और अभिभाषण में शामिल किए जा सकने वाले जो भी विधायी प्रस्ताव हों, उनके बारे में जानकारी मांगी जाती है कि किन किन बातों को उसमें शामिल कर देना चाहिए। और फिर राष्ट्रपति का जो अभिभाषण है वो सरकार के लिए नीतिगत और विधायी घोषणाएँ करने का एक तरह का मंच समझा जाता है, मंच के रूप में देखा जाता है कि सरकार ही उस बात को कह रहे हैं और संविधान के प्रमुख के रूप में फिर राष्ट्रपति द्वारा वह बात कही गई है। अब एक जो महत्वपूर्ण प्रश्न है कि क्यों ज़रूरी है, यानी अगर राष्ट्रपति भाषण के पाठ से असहमत हों तब क्या किया जा सकता है? क्या वो इस पाठ को देने से ही मना कर सकते हैं? लेकिन ऐसा नहीं है। अभिभाषण देने का जो एक संवैधानिक कर्तव्य उन्हें सौंपा गया है वो उससे इनकार नहीं कर सकते। हालाँकि इस तरह की स्थितियाँ बन सकती हैं कि वो उस अभिभाषण में कोई टेक्स्ट अगर दिया गया है, कोई पाठ लिखा है, तो उससे हो सकता है उनकी असहमति हो जाए, उससे उनका कोई अलग मत हो। लेकिन अभी तक ऐसा कोई डिस्प्यूट देखने को नहीं मिला है और हमारी परंपरा में अब तक राष्ट्रपति द्वारा हमेशा से ही ऐसी बात निभाई गई है, ऐसी कोई घटना देखने को नहीं आई है। हालाँकि अगर राज्यपाल के मामले में देखेंगे तो ऐसे कई सारे केसेस हमें देखने को मिलते हैं जहाँ पर राज्यपाल ने असहमति के चलते फिर कुछ और स्टैंड लिया हो। हालाँकि वो बहुत इतर नहीं है, उसके कुछ मामलों की हम चर्चा कर लें। जैसे विधानसभा में अभिभाषण के एक हिस्से को या तो वो बदल देते हैं या तो उसको छोड़ करके आगे बढ़ जाते हैं कि इस बात को पढ़ना ही नहीं है। जैसे तमिलनाडु के राज्यपाल, इस समय एक हालिया मामला आया था, आर एन रवि, उन्होंने ऐसा ही एक विधानसभा के अंदर जब अभिभाषण दे रहे थे तो उन्होंने एक टेक्स्ट को पढ़ा ही नहीं, जिसको लेकर के कुछ फिर चर्चा की गई थी या उसको बदलने की बात कर दी थी। तो इस पर जो वहाँ के मुख्यमंत्री थे एम के स्टालिन, उन्होंने एक तरीके से इस परंपरा को निभाए जाने की बात कही थी और ये कहा था कि फिर जो टेक्स्ट उनको सौंपा गया है उसको ही मूल रूप से शामिल किया जाए आधिकारिक रूप से। केरल के राज्यपाल का भी एक मामला है, आरिफ मोहम्मद खान, 2020 का केस है, जहाँ पर उन्होंने भी पढ़ते समय कोई पैराग्राफ स्किप कर दिया होगा जो किसी मुद्दे से, केंद्र सरकार के किसी मुद्दे से वहाँ की राज्य सरकार का किसी तरह से असहमति को दर्शाता है। इसी तरह पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के संबंध में भी एक ऐसा ही मामला दिखता है। राज्यपाल थे धर्मवीरा, उन्नीस सौ उनहत्तर का एक मामला था। तो ऐसे कई सारे मामले अक्सर हमें देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर ही फिर जब राज्यपाल को लेकर के ऐसी बात उठती है, जब आपने देखा होगा, हालाँकि विषयांतर थोड़ा सा हो सकता है, तो जब राज्यपाल को लेकर के इस तरह के प्रश्न आते हैं कि क्या वो केंद्र के एजेंट के रूप में कार्य करते हैं, तब फिर इस तरह के उदाहरणों के आधार पर फिर चर्चा की जा सकती है। बहरहाल हम विषय पर लौटते हैं। तो ये बात होती है, उसकी प्रक्रिया और परंपरा क्या है? तो राष्ट्रपति के अभिभाषण तक हमने समझ लिया। अब अभिभाषण हो जाने के बाद फिर क्या होता है कि दोनों सदनों द्वारा जो भी सांसद है वहां पर धन्यवाद प्रस्ताव लाया जाता है और दोनों सदनों में जो सांसद हैं उनके लिए देश में शासन पर व्यापक बहस करने के एक तरह से अवसर मिलता है कि जो बातें उन्होंने कही हैं वो किस तरह से लागू की जानी है या उन पर क्या क्या उनका स्टैंड है। अब इस पर अगर कोई मुद्दे या कुछ सवाल आते हैं तो फिर प्रधानमंत्री इस तरह के मुद्दों को संबोधित करते हैं, धन्यवाद प्रस्ताव का जवाब देते हैं और उस पर मतदान करवाते हैं। संसद में प्रस्ताव में संशोधन पेश करके असहमति भी व्यक्त की जा सकती है। सांसद ऐसा कर सकते हैं कि अगर जो प्रस्ताव आया है धन्यवाद प्रस्ताव, उसमें अगर वो किसी बात से सहमत नहीं है या संशोधन कराना चाहते हैं तो भी कह सकते हैं। हालांकि जो संशोधन किए जाने के बाद प्रस्ताव है कम ही पारित हो पाता है और विपक्षी सांसदों ने 1980, 1989, 2001, 2015 और 2016 केवल इन्हीं सनों में फिर इसको पारित कराया है, वो भी Rajya Sabha में वो ऐसा कराने में सफल रहे हैं धन्यवाद प्रस्ताव में संशोधन पारित कराने में। हालांकि Lok Sabha में हमें ऐसे बहुत ही कम मामले देखने को मिलते हैं। पर से अगर आप बहुत सारे केसेस की चर्चा करेंगे तो बहुत इनका जो आंकड़ा है कम रह गया है। निष्कर्ष क्या है? इस पूरी प्रक्रिया का महत्व अपने आप में है। राष्ट्रपति का अभिभाषण संसदीय कैलेंडर में सबसे पवित्र अवसरों में से एक माना जाता है, जहां पर दोनों सदनों के जो सांसद हैं, चुने हुए प्रतिनिधि हैं, Rajya Sabha के नहीं Lok Sabha के कह सकते हैं, वो एक साथ आते हैं और वर्ष में एकमात्र समय होता है जब पूरी संसद एक साथ होती है। हालांकि Lok Sabha के प्रतिनिधि प्रत्यक्ष रूप से चुने हैं और Rajya Sabha के फिर अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। जो संबोधन है एक तरह का कार्यक्रम है, कहें समारोह है और प्रोटोकॉल से जुड़ा हुआ होता है। तो राष्ट्रपति उस समय यहाँ आते हैं और अभिभाषण देते हैं और Lok Sabha का सचिवालय फिर इसकी पूरी व्यवस्था संभालता है। और इसी प्रक्रिया को हमने फिर कल होते हुए देखा और उस प्रक्रिया के संबंध में फिर कुछ चर्चा की, ताकि जिस प्रक्रिया को हमने देखा है अगर उससे कोई सवाल बन जाए तो एटलीस्ट हमें उसके बारे में भी बेसिक बातें पता हों। एक प्रश्न प्रीलिम्स के लिए देख लें। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान के अनुच्छेद सतासी में राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण के प्रावधान किए गए हैं। अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर राज्यपाल के विशेष अभिभाषण से संबंधित है। आपको बताना है इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है। कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर देना है। एक प्रश्न मेंस के लिए, भारतीय संसदीय परंपरा में राष्ट्रपति के अभिभाषण की क्या भूमिका है, इससे संबंधित संवैधानिक प्रावधानों पर चर्चा करते हुए इसकी प्रक्रिया का उल्लेख कीजिए। तो जो बातें हमने यहाँ पर डिस्कस की हैं लगभग उन्हीं सब बातों को आपको फ्रेम कर देना है 250 शब्दों में और फिर आपका उत्तर हो जाएगा। तो आज के Session को यहीं विराम देते हैं। आपसे मिलेंगे अगले Session में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना खूब सारा ख्याल रखिए। शुक्रिया।